Hello friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is Sahil Malik, your host and your vet. तो गाइस आज हम बात करने वाले हैं leg bending के बारे में। देखो गाइस, leg bending के ऊपर हमने पहले भी एक वीडियो बनाई है जो कि बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है आपके लिए। मैं आपको डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, आप उस लिंक पर क्लिक करके उस वीडियो को जरूर वॉच करें, बिकॉज अगर आपको डीपली जानना है कि leg bending क्यों होती है तो उस वीडियो के अंदर हमने आपको अच्छे से उसको एक्सप्लेन किया है। आज की वीडियो में गाइस हम बात करेंगे कि अगर आपके डॉग को leg bending हो गई है तब आपको क्या करना चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट चीज तो यह है कि हमें अपने डॉग को leg bending से बचाना है। अगर मान लो वो इनिशियल स्टेज है या वो क्रॉनिक स्टेज चली गई है, इनिशियल स्टेज का मतलब अगर वो स्टार्टिंग की स्टेज है, अगर क्रॉनिक की बात करें यानी काफी ज्यादा लंबे टाइम से वो सफर कर रही है leg bending से, तब हमें क्या देना चाहिए अपने डॉग को, कैसे उसकी डाइट मेंटेन करनी चाहिए, आज की वीडियो में हम यही आपसे डिस्कस करेंगे। तो गाइस बेसिकली अगर मैं आपको एक छोटी सी बात बताऊं, leg bending का मतलब क्या होता है, लेग का बेंड हो जाना। वो लेग गाइस फ्रंट लेग यानी जिसको हम फोर लिम्स भी बोलते हैं, या जो रियर जो लेग्स यानी जो हिंड लिम्स भी होते हैं या हाइंड लिम्स भी जिनको बोल दे बोल दिया जाता है, अगर वो बैंड हो गए हैं जैसा कि स्क्रीन पे आपको नजर आ रहा होगा, then guys leg bending की सिचुएशन आती है। गाइस जब छोटे जो पप्स होते हैं, छोटे जो पपीज होते हैं या कैट ही क्यों ना हो, किटन जो होते हैं, उनमें गाइस कैल्शियम की कमी और विटामिन डी की कमी से एक बीमारी हो जाती है जो बेसिकली रिकेट्स कहलाती है, जो यंग वंस के अंदर होती है। रिकेट्स के अंदर भी सिमिलर ऐसा देखा गया है कि leg bending होना स्टार्ट हो जाता है, लेकिन गाइस उसके अंदर आपको एक क्रैकिंग साउंड नजर आएगी, लेकिन आपको leg bending जो सिंपल होती है उसमें क्रैकिंग साउंड नहीं नजर आएगी। सेकेंडली गाइस एक डिजीज होती है osteomalacia. ये होती है गाइस जो अडल्ट जो हमारे डॉग्स होते हैं जिनको जॉइंट से रिलेटेड प्रॉब्लम आती है, अर्थराइटिस वगैरह हो जाती है, बिकॉज उनके अंदर भी डेफिशिएंसीज हो जाती है calcium, phosphorus and vitamin D की। तो गाइस अगर आपके डॉग को leg bending है, भले ही वो फ्रंट leg bending हो या वो रियर leg bending हो, देन आपको क्या करना चाहिए। देखिए गाइस सबसे पहले तो आप अपने डॉग की डाइट के अंदर कैल्शियम जरूर ऐड करें। कैल्शियम की सिरप आती है, जैसा कि स्क्रीन पे भी आपको नजर आ रहा होगा, कैल्शियम मस्ट आप अपने डॉग को दे सकते हैं, बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट है। साथ में गाइस आपको अपने डॉग को मल्टीविटामिन्स भी देना है। ये तो गाइस हो गए हमारे बेसिक से सॉल्यूशन, यानी जो हमें जो बेसिकली हम बताते हैं कि आप अपने डॉग को कैल्शियम और मल्टीविटामिन तो दो। एक गाइस अगर मैं आपको जो स्पेशल जो leg bending के लिए स्पेशल जो हिप जो डिस्प्लेसिया होता है, हिप डिस्प्लेसिया के ऊपर भी हमने वीडियो बनाई हुई है, आप देख सकते हो। उनके लिए एक जो प्रोडक्ट है गाइस साइनोपेट, इसके बारे में आपने सुना ही होगा, यूट्यूब पे भी बहुत सारी videos मिल जाएगी, आप गूगल पे भी चेकआउट कर सकते हो। तो गाइस जो साइनोपेट है बहुत ही अच्छा एक रिजल्ट है इस प्रोडक्ट का। हम साइनोपेट की बात करते हैं तो गाइस साइनोपेट बहुत ही एक अच्छा एक प्रोडक्ट है, जैसा कि आपको स्क्रीन पे भी नजर आ रहा होगा। तो गाइस ये जो साइनोपेट है इसकी स्पेशल क्वालिटी क्या है, ये leg bending जो हमारे अर्थराइटिस भी हो जाती है या जॉइंट से रिलेटेड कोई भी इश्यू हो, हिप डिस्प्लेसिया हो, एल्बो डिस्प्लेसिया हो, उसके अंदर हम अपने डॉग को ये प्रोडक्ट दे सकते हैं। ये पाउडर की फॉर्म में आता है। तो गाइस इसकी मैं आपको डोजेस भी बताऊंगा। जैसा कि मान लो गाइस स्पेशल अगर मैं बताता हूं आपके इसके साइनोपेट के बारे में, इसके अंदर आपको ग्लूकोसामाइन मिलेगा, कॉन्ड्रोइटिन मिलेगा, एमएसएम मिलेगा, डीएचए मिलेगा एंड ईपीए भी मिलेगा। और गाइस स्पेशली ये ध्यान देना है, ये जो साइनोपेट है डॉग्स के साथ साथ कैट में भी यूज होता है। तो गाइस अगर मान लो आपके डॉग का बॉडी वेट 10 केजी है तो गाइस आप पर डे के हिसाब से आप अपने डॉग को दो स्पून दे सकते हो डेली, जो हमारे जो टी स्पून होते हैं। अब गाइस आगे एक प्रोडक्ट आता है, स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा मेगा फ्लेक्स के नाम से। ये गाइस मेगा फ्लेक्स जो है ये पाउडर की फॉर्म में है, ये भी बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। गाइस अभी मैं जो भी आपको प्रोडक्ट बताऊंगा ना, आपको सभी यूज नहीं करने, इनमें से एक यूज करना है। अब गाइस जैसा कि मैंने आपको बताया मेगा फ्लेक्स, तो मेगा फ्लेक्स के अंदर अगर मान लो हम स्मॉल डॉग लेके चलते हैं, स्मॉल डॉग को आप हाफ जो पाउडर की जो एक स्पून होती है हाफ ले लेना है। और गाइस अगर उससे भी छोटा है तो आप वन बाय फोर्थ भी कर सकते हो। अगर गाइस मीडियम साइज का मान लो आपका डॉग है, मीडियम साइज है, उसका बॉडी वेट भी इतना नहीं है, तो भाई थ्री बाय फोर्थ यानी थर्ड बाय यानी फोर्थ का तीसरा हिस्सा, समझ रहे हो, यानी थ्री बाय फोर आप वो स्कूप स्कूप दे सकते हो। अगर हम लार्ज की बात करते हैं तो आप वन स्पून भी दे सकते हो, बेसिकली स्कूप भी दे सकते हैं, स्कूप भी बोल देते हैं उस, बिकॉज उसमें वो आता है ना वो एक चम्मच टाइप का। अब गाइस आगे एक प्रोडक्ट आता है फ्लेक्सी क्रूज टैबलेट, इसका भी बहुत ज्यादा अच्छा रिजल्ट है। इसके अंदर भी ग्लूकोसामाइन होता है, बहुत अच्छे इसके अंदर इंग्रेडिएंट्स होते हैं, अच्छा रिजल्ट इसमें आपको देखने को मिलेगा। तो गाइस इसकी डोज रेट क्या रहेगी, सबसे बड़ा क्वेश्चन। देखिए गाइस अगर मान लो आपके डॉग का बॉडी वेट 20 केजी है तो गाइस आप वन टैबलेट पर डे दे सकते हो। ध्यान रखना ये टैबलेट की फॉर्म में आता है। अगर गाइस 20 से 40 केजी है तो आप दो टैबलेट दे सकते हो पर डे। अगर इससे भी ज्यादा है, मान लो 40 केजी से भी ज्यादा है तो आप थ्री टैबलेट भी दे सकते हो पर डे में। अगर हम बात करते हैं कैट की, कैट के अंदर गाइस अगर मान लो आपकी कैट का बॉडी वेट 5 केजी है तो गाइस आप वन बाय फोर यानी वन फोर्थ आप टैबलेट दे सकते हो पर डे, ठीक है। अगर मान लो पांच केजी से ज्यादा है तो आप हाफ टैबलेट भी दे सकते हो पर डे के हिसाब से। तो गाइस आज मैंने जो आपको ये तीन प्रोडक्ट बताए हैं इनका बहुत ही ज्यादा 100% रिजल्ट है। लेकिन एक बात आप अपने दिमाग के अंदर घुसा के रख लो कि गाइस अगर आप जो भी ये प्रोडक्ट का यूज करोगे ना, एक बार अपने वेटनरी डॉक्टर की सलाह जरूर ले लेना, ठीक है। वेटनरी डॉक्टर की कंसल्ट से कंसल्ट से ही अगर आप इन प्रोडक्ट का यूज करोगे तो गाइस आपको एक अच्छा रिजल्ट मिलेगा, बिकॉज वो कंडीशन को डायग्नोज करके आपको ये प्रोडक्ट बताएंगे। तो गाइस मैं आशा करूंगा आज की जो हमने वीडियो बनाई है आपके लिए यूजफुल रही होगी। और जितने भी प्रोडक्ट बताए हैं एक बात ध्यान देना है, सभी का यूज नहीं करना, इनमें से एक का यूज करना है। अगर वेटनरी डॉक्टर अवेलेबल नहीं है तो आप Instagram पे हमें मैसेजेस वगैरह कर सकते हैं, आप अपने डॉग की फोटो या videos वगैरह हमें सेंड कर सकते हैं। Thank you so much for watching this and please do like, subscribe, comment and share. Thank you so much.